आज की इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का आपका मैथ्स का एक टॉपिक है Algebraic Identities. तो आज हम सारी सारी आइडेंटिटीज देखने वाले हैं जितने भी आपके इस चैप्टर में यूज आने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आपकी आइडेंटिटी होती है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं A plus B multiply A plus B. इसको जब आप सॉल्व करोगे तो फिर आपका आएगा ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी। मैं यहाँ पर आपको सॉल्व करके भी दिखा देता हूँ। ए की मल्टीप्लाई जब आप इन दोनों से करोगे तो फिर ये आ जाएगा आपका ए स्क्वायर प्लस में ए बी प्लस में, फिर जब आप बी की मल्टीप्लाई इन दोनों से करोगे तो फिर ये हो जाएगा आपका ए बी प्लस में बी स्क्वायर। अब यहाँ पर से ए बी ए बी हो जाएंगे हमारे टू ए बी, तो फिर ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर अपना फॉर्मूला डिराइव कर लिया है। आगे बढ़ते हैं। सेकंड फॉर्मूला है आपका ए माइनस बी का whole square. A minus B का होल स्क्वायर यानी कि A minus B multiply A minus B. तो फिर यहाँ पर आपका ये पूरा पूरा फॉर्मूला सेम रहेगा, बस यहाँ पर आपका माइनस आ जाएगा। ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस में टू ए बी, बस इतना सा फर्क है। इसको भी मैं यहाँ पर आपको ड्राइव करके दिखा देता हूँ। A minus B multiply A minus B यानी कि ए की मल्टीप्लाई इससे करते हैं, ये आ जाएगा आपका ए स्क्वायर, फिर ए की मल्टीप्लाई माइनस बी से करेंगे माइनस का ए बी, फिर माइनस के बी की मल्टीप्लाई इन दोनों से करते हैं, ये आ जाएगा आपका माइनस का ए बी और प्लस का बी स्क्वायर, क्योंकि माइनस माइनस हो जाएगा आपका प्लस और यहाँ पे प्लस का बी स्क्वायर। अब यहाँ पर से ये हो जाएगा हमारा ए स्क्वायर माइनस में टू ए बी प्लस में बी स्क्वायर। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका फॉर्मूला यहाँ पर भी ड्राइव हो गया। नेक्स्ट है आपका थर्ड आइडेंटिटी। यहाँ पर ये आपकी आइडेंटिटी है A plus B plus C का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर से इसका आपका फॉर्मूला होता है A square plus B square plus C square plus में two bracket A B plus B C plus C A. एक और तरीके से आप इसको लिख सकते हैं A square plus B square plus C square plus में टू की मल्टीप्लाई इन सब में कर देंगे, ये हो जाएगा हमारा टू ए बी, इसकी मल्टीप्लाई इससे टू ए बी, इसकी मल्टीप्लाई इससे टू बी सी, इसकी मल्टीप्लाई लास्ट वाले से two A B plus two B C plus में टू सी ए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका थर्ड फॉर्मूला हो गया। फोर्थ फॉर्मूला की तरफ चलते हैं। फोर्थ फॉर्मूला है आपका।
ए प्लस बी का होल क्यूब। इसका फॉर्मूला होता है आपका A cube plus B cube plus में थ्री ए बी ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब यहाँ पर आप इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं, ए क्यूब प्लस में बी का क्यूब प्लस में, यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री ए बी की इसमें मल्टीप्लाई करते हैं ए में, ये हो जाएगा हमारा three A square B plus में इसकी मल्टीप्लाई इससे करते हैं, ये हो जाएगा हमारा थ्री ए बी स्क्वायर। अब यहाँ पर से आपका जो नेक्स्ट फॉर्मूला है वो इसका अपोजिट है, यानी कि ए माइनस बी का होल क्यूब। अब यहाँ पर इसका आपका फॉर्मूला होता है A cube minus B cube minus में थ्री ए बी ब्रैकेट में ए माइनस बी। अब इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो फिर ये आ जाएगा आपका A cube minus B cube minus में three A B three A square B और प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर। तो फिर ये आपका यहाँ पर फॉर्मूला डिराइव हो गया। आगे बढ़ते हैं। सिक्स्थ आइडेंटिटी है आपकी A plus B multiply A minus B. इसका आपका फॉर्मूला होता है A square minus B square. यहाँ पर सबसे पहले ए की मल्टीप्लाई इस पूरे से करते हैं, ये हो जाएगा हमारा ए स्क्वायर माइनस का ए बी, और फिर बी की मल्टीप्लाई इस पूरे से करेंगे, ये हो जाएगा हमारा प्लस का ए बी और माइनस का बी स्क्वायर। माइनस का ए बी से प्लस का ए बी कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका A square minus B square. आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ऊपर यही लिखा था। अब सेवेंथ है ए माइनस बी का होल क्यूब आपने पढ़ा था, A cube minus B cube minus में थ्री ए बी ब्रैकेट में ए माइनस बी। अब यहाँ पर से अगर मुझे A minus A cube minus B cube की वैल्यू चाहिए तो फिर इसको मैं इधर ले आऊंगा, ये हो जाएगा हमारा ए माइनस बी का होल क्यूब प्लस में थ्री ए बी ब्रैकेट में A minus B is equal to में A cube minus B cube. अब इसको सॉल्व करते हैं, ए माइनस बी का होल क्यूब होता है आपका ए क्यूब माइनस का बी क्यूब माइनस का थ्री ए बी ब्रैकेट में ए माइनस में बी, और ये हो जाएगा आपका प्लस का थ्री ए बी ब्रैकेट में ए माइनस बी, और इक्वल टू में हो गया आपका A cube minus B cube. यहाँ पर से आप देख सकते हैं ये आपकी माइनस वाली वैल्यू और ये प्लस वाली वैल्यू कैंसिल होकर जीरो हो गई, और यहाँ पर ये बच गया हमारा ए क्यूब माइनस का B cube is equal to में A cube minus B cube. तो फिर लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड हमारे बराबर हो गए। तो फिर यहाँ पर से आपने देखा होगा कि ये जो आपका फॉर्मूला बन गया A cube minus B cube का, ये बन गया आपका A cube minus B cube का।
ये बन गया आपका ए माइनस बी का होल क्यूब प्लस में थ्री ए बी ब्रैकेट में ए माइनस बी। अब नेक्स्ट फॉर्मूला है आपका एट्थ फॉर्मूला, और यहाँ पर आपने आपको एक और आइडेंटिटी पढ़ी होगी A, A cube minus B cube की, इसके थोड़ा अलग होती है। ये होती है आपकी ए माइनस बी ब्रैकेट में ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में ए बी। अब नेक्स्ट है आपका ए प्लस बी का होल क्यूब आपने पढ़ा था, ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस में थ्री ए बी ब्रैकेट में ए प्लस बी। यहां पर से अगर हमें A cube plus B cube की वैल्यू पता करनी है तो फिर ये हो जाएगा आपका, ये वाली वैल्यू इधर आ जाएगी, ए प्लस बी का होल क्यूब माइनस में थ्री ए बी ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब यहाँ पर से अगर मैं इन दोनों में से A plus B, A plus B common आ रहा है, इसको अगर मैं कॉमन ले लूँ, इस ब्रैकेट में बचेगा आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर, क्योंकि इसकी एक वैल्यू बाहर चली गई है ए प्लस बी, और माइनस में थ्री ए बी बचा। अब यहाँ पर से आप देख सकते हैं ए प्लस बी और यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी माइनस का थ्री ए बी। यहाँ पर से ए प्लस बी और ये हो जाएगा आपका ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस का टू ए बी में से माइनस का थ्री ए बी गया, ये बच गया आपका माइनस का ए बी। यहाँ पर से आप देख सकते हैं आपको ये मिल गया ए क्यूब प्लस में बी क्यूब। तो फिर ये भी आपको याद रखना है। आपको अभी तक मैंने आठ फॉर्मूले लिखवा दिए हैं, तो फिर आपको वो सारे के सारे नोट डाउन करके चलना है और आपको उनको लर्न कर लेना है। नेक्स्ट है नाइन्थ आइडेंटिटी आपकी ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस में सी क्यूब माइनस का थ्री ए बी सी। इसकी आइडेंटिटी होती है आपकी A plus B plus C bracket में ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर माइनस का ए बी माइनस का बी सी और माइनस का सी ए। यहाँ पर ये पूरा पूरा आपका इसका फॉर्मूला होता है, आपको ये भी लर्न करना है। टेंथ है आपका और ये आपका लास्ट रहेगा इस वाली वीडियो का। यहाँ पर ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू अगर आपकी जीरो होती है तो फिर यहाँ पर जो आपकी वैल्यू होगी A cube plus B cube plus C cube की, ये होगी आपकी थ्री ए बी सी। अब यहाँ पर ही मैंने आपको दस आइडेंटिटी आज लिखवा दी है। अब बाकी इस पे क्वेश्चन की वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो फिर इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।